ताडं नमो सिद्धाडं नमो आईरियाडं नमो उज्जायाडं नमलो ये सवसावुलं पंच परमेश्टी भगवन्तों की गनाचारे भगवन विराग सागर्जी मुन्राच की आचारे भगवन गुरुवर विशुक सागर्जी मुन्राच की यामसभी अपने जीवन में सुख और गुनों की अविवद्दी के लिए निती के विश्यों का श्रवन के लिए कि कुछ वक्त हमें खुद को समालने के लिए रखना चाहिए उन वक्तों में हमें बहना नहीं चाहिए अक्सर यह होता है कि हम बह जाते हैं जब प्रशंसा का समय आता है तो हम खो जाते हैं खुद को भूल जाते हैं प्रशंसा के समय और प्रशंसा के समय हमें खुद को सम्हालना चाहिए आज की निती कह रही है जब नदी का बहाव बहुत तेज होता है तो उसमें नहीं उतरना चाहिए अत्वा उस नदी में डैम का पानी छोड़ा गया है उसके पहले एक अलारम बचता है तो हमें जब पानी छूटे तब नदी में नहीं उतरना चाहिए अत्वा समुद्र की लहरे सामान की जगा उफान में हो तब हमें नहीं बहना चाहिए यह अपना विवेक जब आपकी कोई प्रसंसा कर रहा हो तब हमें नहीं बहना चाहिए आज की नीती कह रही है कि जब लोग आपकी प्रसंसा करें तो समय क्या करें समाले कैसे खुद को देखो एक बात ध्यान ड़कना तेज गती से गाड़ी चलाने का कहीं मना नहीं है ना गवर्मेंट का रूल ऐसा कुछ है ना ही जो बेच रही है कंपनी उसका कार में 200-200 तक कि कितनी स्पीड होती मैकसीम 240-280 तक कि स्पीड होती है मतलब वहां तक गाड़ी चलेगी मना नहीं है लेकिन चलाए वो ही जिसका कंट्रोल हो चलाए वो जिसके पास कंट्रोल हो इस पीड का मना नहीं है ठीक ऐसे ही जब कोई आपकी प्रसंसा कर दे वाव तुम बहुत अच्छी आदमी हो तुम बहुत बढ़ी आदमी हो तुम्हारे बारे में तो दुनिया ने इतनी अच्छी अच्छी बाते करें और आप यू भूल करके 200 किलो के हो गए सीना 56 की जगा 156 इंच हो गया यहीं आपकी गलती होती है आप अपने आपको दूसरों से आकलन कराते हो जबकि स्वयम का आकलन स्वयम करना चाहिए आप क्या करते हो दूसरे ने आपके लिए अच्छा बोल दिया तो आप अच्छे और आपके लिए बुरा कह दिया तो आप बुरे सुबह सुबह आप अपनी मल्टी से अपने घर से बंगले से बाहर निकले एक विक्दी कहता है भीया तुम बहुत अच्छे आदमी हो पताओ आपने चौका लगाया महराज के आहर हुए इतने बड़ी आदमी धर्मात्मा आदमी हो तुम धया करते हो तो आप हाथ में जिन्जवानी थी दोती पहने थे एक द्रव का डबा था आप खुश आप खुश मैं बहुत चा आदमी हूँ मैं बहुत अच्छा आदमी हूँ या अपने अपने आप में अजियूम कर लिया अब देखो अगले ही दिन नेक्स डे अगले ही दिन एक विक्ति आप से मिला कहता है तुम से खडूँस कोई आदमी नहीं तुमारे जैसा कोई पापी नहीं लूटते हो तुम तो लोगों को अब यहां क्या सीन बना आपने अपने आपको बुरा मान लिया गलत मान लिया मतलब दूसरे ने जो कह दिया दूसरे ने जो कह दिया आप वैसे खुद को मानने लग गए बस यही कमी है यही कमी है आपकी दूसरे ने प्रसंसा कर दी तो आपने खुद को अच्छा मान लिया और दूसरे निंदा कर दी तो आपने खुद को बुरा मान लिया देखो निंदा में कूले न और प्रसंसा में फूले न आज की नीती समझना आज की नीती जब आपकी प्रसंसा हो तब बिवेक और धेर रखे जब भी कोई आपकी प्रसंसा करे तब विवेक और धेर रखें हमेशा ये सोचें मैं इसके योगे नहीं हूँ ये तो मेरे उपर काय रहा है ये तो सभी के सैयोग से हुआ है एक अच्छा विक्ति अच्छा विक्तित्व अपनी प्रसंसा में किवल अपने कोई प्रसंसे नहीं नहीं मानता वो सहकारी साधनों कर भी ध्यान देता है जैसे आप में से किसी ने गुटका छोड़ा है किसी ने रात्त्री बोजन चोड़ दिया किसी ने आलू प्याज चोड़ दिया और आप से कोई मिले वा भीया वा तो में गुटका छोड़ दिया हाँ हाँ ऐसा मत कहना मुलना सभी के अनमोदना से सभी के पेड़ना से ऐमने छोड़ दिया गुरु जी ना सिरवाद दिया तो प्रसंसा आपने बांट दी तो आप पूलोगे नहीं अब भूलोगे नहीं तो खुद को भूलोगे नहीं। पता आपको, जब राम ने लक्ष्मन से का कि भाई, रावन से युद्ध कीजिये। लक्ष्मन ने रावन के चक्र से ही रावन का वद कर दिया। इसके बाद पूरी सेना, उचल रही कोई तलवार घुमारा, कोई हाती चिंग हाडरा, कोई दनुसबान घुमारा, जीतने के बाद भी देखो, राम ने लंका जीती थी पूरी, सोने की लंका, लंका जीतने के बाद भी, रावन की मृत्यू के बाद, राम गंभीर बैठे ऐसा नहीं कि उपने दुपट्टा दार के ऐसे से गुमा रहे हूं नहीं नहीं राम ने जीत प्राप्त करी लोग उनसी प्रसंसा कर रहे थे कि वा आपके जैसा पराक्रमी तो कोई नहीं राम गंबीर बैठे थे चिंतन कर रहे थे कि अगर राम अपनी गलती इमान लेता तो आज मृत्यू को प्राप्त ना होता मेरी प्रसंसा मत करो भाई लक्ष्मन नल नील हनुमान की प्रसंसा करो सुग्रीव की प्रसंसा करो भामंडल सेना लेके आए था भीवीशन से बोलो राम ने खुद की उपर credit नहीं लिया जब कोई प्रसंसा करता तो आप credit ले लेते हैं और जब कोई आपकी प्रसंसा करे और आप इसमें दो शब्द और जोड़ दो समझ लेना मान कसाय आ गई है दो लाइन जो पीछे से आपने जोड़ी उसमें और बस इसका मतलब मान कसा आ चुकी है किसी ने आपसे का मा क्या स्वाधिस्ट भोजन बनाया है आपने हम तो अपने घर में बेशी बनाते थे हम तो कुकिंग कोर्स किया है लोग तो उंगली काट लेते हैं ये किसने पूछा इसका मतलब तुम भूल चुके उपर उडोगे और ऐसा उडोगे एकाथ दिन पर नीचे जब कोई आप प्रसंसनी काम करें अच्छी बात है प्रसंसा करना या प्रसंसा होना अच्छी बात है लेकिन प्रसंसा में बह जाना अच्छी बात नहीं है आज हम से प्रति दिन कोई नो कोई आके बाहर का कहता ही है, जैन हो या जैन हो महाराजी आपके प्रोचान हम सुनते है अच्छी बात, आच्छी बात गुन्ना भी बात कौन सा पेज फॉलो करते हो तुम ये भी सुना करो ये गरंत ले जाओ ये पढ़ा करो इसको पढ़ो के तुम हो अच्छी लाएगा ये बाते कहना अलग बात है अपने मुझ से अपनी प्रसंसा करना ये अलग बात है अपने मुझ से अपनी प्रसंसा नहीं करना चाहिए अगर कोई प्रसंसा करता भी हो चलो ठीक है ये सब मल है पुन्न का मल एसा मान लेना चाहिए चलो ठीक और अगर ऐसा नहीं माना तो अभी मान आ जाएगा और अभी मान का बजन तुमको ले डूबेगा अभी मान का बजन ले डूबेगा आज की नीती सफल होने के बाद क्या करें उसके लिए हैं सफल होने के बाद प्रसंसा में डूबे ना अक्सर ही होता है थोड़ा सा चार जटके पानी के आए पानी आगया पानी आगया गया निजर लग जाती है कोई किसी ने प्रसंसा करी हाँ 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 बस पिटे अगर कोई आपका शत्रू आपकी प्रसंसा कर रहा हो तब क्या करें जो आपकी बीचे लगा रहता हो आपकी बुराई करता रहता हो निंदा करता रहता हो पता है आपको कि वो परशान करता है और उसको परशान करने में ही मजा आता है ना ऐसे लोग होते हैं ना जब वो आपकी प्रसंसा करें, तो अपने आपको दुखी प्रेजेंट करें। सुने केसे, पता है कि अपना ये मित्र नहीं है, ये बीचे से अभी आपन को चुरा भूकने वाला है। तो उसके सामने खुद की बुराई करें, सुनो कैसा, अरे अब क्या बता है, बहुत परिशानी चल रही है, कुछ भ्यापार चली नहीं रहा, अभी माल लिया था, भी कही नहीं, तसलाग का नुकसान लग गया, और अब पैसे हैं तो घर में जगणा चली रहा है ये, का करो य अजानी लाइफ, समझ गए, शक्त्रु परसंसा करे तो, और मित्र परसंसा करे, तो हाँ चोड़ के एक बात बोलना, सब आप लोगों की दुआएं, और गुरु देव का आशेरवाद है, ऐसा करोगे, तो मान कसाएं नहीं आएगी, और मान कसाएं नहीं आएगी, तो आप टिके रहोगे मजार में, देखना जादातर खिलाडी जो सौरन बनाने के बाद, फूल जाते हैं, कई ऐसे होते हैं कि पचास रन पे भी हैलमेट उतार लेते हैं, वो फूल चुका है, वो पच्पन पे आउट, सौरन बनाए, पूरी पबलिक कड़ी, कोच कड़ी हो गई, उ वो इंज्वाइ तो करता है, लेकिन भूलता नहीं, वो ही दो सो बना पाता है, वो ही धाई सो बना पाता है, समझ गए? उचा खिलाडी बनना है, अपनी प्रसंसा को पचाना सीखे, हाजमुला खाना सीखे, जब कोई आपकी प्रसंसा करे, तो धैरे और बिवेक की, कि गोली खाले, बरना अभिमान की गैस बनेगी, बस दीरे से, सिर नीचे कर ले, क्योंकि प्रसंसा जो है, इतनी गरिष्ट वस्तु है, इतनी गरिष्ट वस्तु है, कि वो कुछ भी कर सकती है, और थोड़ी बहुत सक्सेस मिली कि इसे हैं प्रसंसा कर दी, तो रोक दोसको, बुलना भी अभी, जब तक पूरा न जीत जाओं, प्रसंसा मत करना, कोई कर आज अलेर्ट है, पानी गरेगा, जब तक दो घंटे न गर जाए, तब तक नहीं मानना, कि अलेर्ट है, अलेर्ट मतलब क्या होता है, नदी नाले भर जाएं, गली में, कॉलोनी में पानी लबा जब कोई आपकी प्रसंसा करे, आपकी अधूरी जीत पर उसको रोक देना भीया, अभी अधूरी जीत पर प्रसंसा मत करो, वरना काम बिगड जाएगा, मैं पूल जाओंगा और फिर खुद को भूल जाओंगा, तो क्या करें, जब कोई प्रसंसा करें, बिबेक और धेर की गोली खाए अभी आप लोग देखना दीरे दीरे लोग जो गुरूओं से जुडेंगे लोग उनकी प्रसंसा करेंगे उनको अपने आप में लगेगा कि मैंने कुछ लाइव का अचीवमेंट की है मैं आप से कह रहा हूँ कि गुरूओं के सानित में बिताया गया समय एक तरफ पूरी जिन्दगी का वक्त एक तरफ पढला भारी रहेगा लेकिन कोई प्रसंसा करें उसकी पचाना पचाना उससे कहना भीया जब तक मैं प्रसंस नहीं मानूँगा खुद को तब तक मेरी प्रसंसा नहीं थोड़ा सा मुझे वक्त दें मैं अभी और अच्छा होना चाहता हूँ अपने आपको अधुरा ही मानना परना आगे नहीं बढ़ता हूँग एक शिष्य गुरू के पास गुरुकुल में रहकरके चित्रगारी सीखता था ठीक उसके साथ उसका बेटा भी सीखता था जो गुरुकुल में गुरुजी थे वो अपने बेटे की प्रशंसा नहीं करते थे मुझे वो शिष्य पढ़ने आया था पेंटिंग बना था उसकी प्रशंसा करते है वहां बढ़ा और अच्छा बना हर भक्त अपने बेटे को कहते हैं कि सुधार करो भी कुछ कमी है और वो शिष्य था उसकी पेंटिंग इतने अच्छी नहीं होते थी फिर भी बहुत बनिया एक्सिलेंट तुमने क्या पेंटिंग मनाई है अपनी मा से कहता है मा पिता जी मुझे नहीं चाहते पेताजी तो वो शिष्य को ही चाहते मुझे मेरी काई प्रसंसा ही नहीं करते प्रसंसा सुनने के भाव से एक दिन उनके बेटे ने चित्र बनाया और उने दोस्त की आथ से भिजवाया मलना बताओ कैसा लग रहा है क्या आप चित्र बनाया है इतने सुन्दर इसे सुन्दर चित्र तो कोई देखा ही नहीं ऐसा चित्र तो सिर्फ मेरा बेटा बना सकता है बेटा सामने खड़ा हो गया पिताजी मेरे सामने मेरी प्रसंसा नहीं करते हो ना पिताजी धीरे से कहते हैं गुरू जी धीरे से कहते हैं बिट अब आज के बाद तु इससे अच्छी नहीं बना पाएगा क्योंकि तुने प्रसंसा की चाहा कर लिये अपनी प्रसंसा सुनकर भूले ना और प्रसंसा सुनने की चाहा भी ना रखे अगर आपने प्रसंसा सुनने की चाहा रखिये कि मैं फलाने गुरू का सिस मैंने अपने गुरू के लिए किया तुम चोटे हो तुम्हारे बारे में कोई और कहे कि तुमने अपने गुरू के लिए ऐसा किया है वो प्रसंसी नहीं है आपको अपने नाम कहने की जरुवत ना पढ़े लोग आपका नाम कहें वो परसंद से नहीं, पता आपको अभी आप सब के बीच में कल एक ऐसे भी बालिका थी, वो डेप्यूटी कलेक्टर बनके आई थी हमने उसका एक बार भी स्रीफल नहीं चड़वाया चड़वाया डेप्यूटी कलेक्टर बनना 25 साल की उमर में चोटी बात है मैंने नहीं चड़वाया, मैंने का रुको मैंने उससे का कि तुम्हारा मैंने स्रीफल क्यों नहीं चड़वाया पता है, मैंने नहीं गुरुजी मैंने का इसीलिए नहीं चड़वाया है तुम रुको अभी जब अगली बार तुम लाल बत्ती में आओ चार पुलिस वाले साथ में हो और जब तुम्हारे पास मंदिर कमेट्डी के अध्यक्ष मंत्री घूमे आईए कालेक्टर साव तब उनसे कहना कि आपके मंदिरम पहले भी आचुके है तुम्हारा परीचे तुम्हारा विक्तितु दे तुम ना दो जो कि जो प्रसंसा में फूल जाते है वो अपनी सफलता का रास्था भूल जाते है सफलता के रास्थे को भूले ना अपनी प्रसंसा में फूले ना बिवेक और धेर की हाज मूला की गोली खाते रहें ताकि प्रसंसा के जो गैश है गैस वो तुमारे अंदर अभिमान का रोग ना बढ़ा दे आज की नीटी भूलना नहीं प्रसंसा करना या प्रसंसा सुनना बहुत अच्छी बात है लेकिन प्रसंसा में बह जाना अच्छी बात नहीं है अब इमान को कंट्रोल में रखें अपनी प्रसंसा करने वाले को भी कंट्रोल में रखें जो बह जाते हैं जब कोई आपकी प्रसंसा करे तो अंदर-अंदर अपने पीट ठोकना कि तु बहुत अच्छा आदमी है लेकिन बाहर कहना कि बस सब भगवान का गुरुओं का अशेरवाद और आप लोगों की दुआएं हैं मैं तो इसके योगे नहीं हूँ इतना लेकिन ध्यान रखना कोई बहुत तुम पैसे वाले हो करोड़ पती हो तो मना नहीं करना मना सब गुरुओं का अशेरवाद है आपकी दुआएं हैं मना कर दिया तुमने वो सरस्वती गले में बैठ गई तो सब चला जाएगा मना नहीं करना लेकिन अपनी प्रसंसा में तार भी मत जोड़ना ऐसा समझना शेश आगे दिखेंगे पगवान मावीर सौमी की